Hey guys, this is Preeti. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 6 मई के Current Affairs. इसमें जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उसको हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे, साथ ही साथ प्रीवियस डे के क्वेश्चन का रिवीजन भी करेंगे। इसके अलावा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। साथ ही साथ काफ़ी दिन से आप लोग पूछ रहे थे कि ऐप अभी तक आया है कि नहीं आया है, तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ऐप लाइव हो चुका है और इस ऐप को आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक दे दिया है, वहाँ पे आपको free mock test, video classes, सारी चीज़ें आपको एक जगह पे मिल जाएंगी। तो आइए शुरू करते हैं टॉपिक को। शुरुआत करेंगे कल के क्वेश्चन के रिवीजन से। पहला क्वेश्चन था हमारा कि डेनिस गोल्डबर्ग का 30 अप्रैल 2020 को निधन हो गया, वह किस कार्य के लिए चर्चित थे? तो ये संबंधित थे रंग भेद नस्लवाद विरोधी अभियान। और आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये अभियान कहाँ से संबंधित था, तो ये साउथ अफ्रीका से संबंधित था। और इन्होंने किसके साथ कार्य किया है, तो आप जानते हैं साउथ अफ्रीका में रंग भेद नीति का आंदोलन उन्मूलन किसने किया था, वहाँ के राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला ने। याद रखिएगा इसको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है हमारा सी एस आई आर और सी आर आर आई, इसने देश के दूर दराज के इलाकों में आपूर्ति श्रृंखला एवं माल परिवहन प्रबंधन प्रणाली से किसानों को जोड़ने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? तो यहाँ पे किसान सभा ऐप को लॉन्च किया गया है। फिर है हमारा वर्ल्ड ट्यूना डे कब मनाया जाता है? तो 2 मई को मनाया जाता है वर्ल्ड ट्यूना डे के रूप में, और 1 मई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस के रूप में। भारत में पहली बार श्रमिक दिवस कब मनाया गया? 1923 में मनाया गया है। अब हम लोग आ जाते हैं ट्यूना डे पे कि ट्यूना है क्या। तो ट्यूना एक मछली की प्रजाति है जो कि काफ़ी देशों में इस पे कार्य किया जाता है, वहाँ के पोषण के लिए काफ़ी ज़रूरी है, इस वजह से यह वर्ल्ड ट्यूना डे मनाया जाता है ताकि लोग इससे जागरूक हों। फिर हमारा वाडा ने डिस्कस थ्रोअर संदीप कुमारी पर डोप टेस्ट में फेल होने के कारण कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया है? तो वाडा ने इनके ऊपर 4 साल का प्रतिबंध लगा दिया है। फिर हमारा कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया जाता है? तो 3 मई को मनाया जाता है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे। याद रखिएगा कि दुनिया भर में प्रेस की स्वतंत्रता और पत्रकारों की सुरक्षा तय कराना इसका मुख्य उद्देश्य है। अब अगर हम लोग बात करें कि इस सूची में भारत किस स्थान पे है प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की, तो इसमें भारत 124वें स्थान पे है। याद रखिएगा 1993 से इस देश को मना, इस दिवस को मनाने का फैसला किया गया था। अगला क्वेश्चन हमारा, किन भारतीयों को American Academy of Arts and Sciences में अंतर्राष्ट्रीय मानद सदस्य के रूप में चयनित किया गया है? तो शोभना नरसिम्हन, विमन बागची और कविता सिंह को इसके लिए चयनित किया गया है। फिर हमारा कोविल पट्टी कदलाई मितई का उत्पादन किस राज्य में होता है जिसे जीआई टैग दिया गया है? तो तमिलनाडु में होता है। ठीक, इसके बाद हमारा कि किस देश ने मणिपुर के डॉक्टर थंगजाम दबाली सिंह को ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से सम्मानित किया है? तो यहाँ पे जापान में सम्मानित किया गया है इनको, ठीक। उसके बाद हमारा कि किस प्रदेश की सरकार ने इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने के लिए जीवन अमृत योजना की शुरुआत किया है? तो मध्य प्रदेश की सरकार ने इस योजना की शुरुआत किया है। उसके बाद हमारा कि कोविड नाइन्टीन से जस्टिस अजय कुमार त्रिपाठी का निधन हुआ है, वह किस संवैधानिक संगठन के सदस्य हैं? तो ये लोकपाल के सदस्य थे, ठीक। जबकि वर्तमान में हमारे लोकपाल कौन है? तो पिनाकी चंद्र घोष, जिसे हम लोग पीसी घोष के नाम से जानते हैं, ये हमारे वर्तमान में लोकपाल, ठीक। अब हम लोग बात करेंगे आज के पहले क्वेश्चन की कि निम्नलिखित कथनों की पुष्टि कीजिए। पहला हमारा कि 2 मई 2020 को राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय ने अग्रणी कलाकार जैमिनी राय को उनकी 133वीं जयंती वर्ष पर आभासी माध्यम से श्रद्धांजलि अर्पित किया है। तो क्या ये सही है? हाँ, जैमिनी राय जो कि एक अगर कलाकार हैं, इनकी जयंती मनाई गई है 2 मई को, ठीक। उसके बाद है हमारा कि वर्ष 1975 में इन्हें ललित ललित कला अकादमी फेलोशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा डाउट है कि शायद 1975 में नहीं, शायद इनको 1955 में इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था, ठीक है, ललित कला अकादमी फेलोशिप अवार्ड से। तो दूसरा वाला हमारा गलत होगा, लेकिन यहाँ पे देखिए क्वेश्चन के साथ साथ हमारा आ, ये तीसरा वाला गलत है। दूसरा हमारा कि वे अवनींद्र नाथ टैगोर के सबसे प्रसिद्ध शिष्यों में से एक थे। तो हमारा ए और बी तो सही होगा, लेकिन सी गलत होगा। क्यों? क्योंकि इनको 1955 में ललित कला अकादमी फेलोशिप पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। याद रखिएगा, राइट आंसर क्या होगा हमारा? ए और बी सही है। अब बात आती है कि इनका जन्म कब हुआ था। इनका जन्म हुआ था पश्चिम बंगाल के बांकुरा जिले में ग्यारह अप्रैल एटीन एटीन सेवन में, ठीक। ये बीसवीं सदी में भारतीय कलाकार के सबसे उल्लेखनीय आधुनिकतावादी भारतीय चित्रकार थे। और इसके अलावा मैंने आपको बता दिया कि ये अवनींद्र नाथ टैगोर के सबसे प्रसिद्ध शिष्यों में एक थे, ठीक है। वे पश्चिमी पद्धति की तकनीक में औपचारिक रूप से प्रशिक्षित पहले भारतीय चित्रकार थे, लेकिन उन्होंने बंगाल की स्थानीय लोक कलाओं, जिसे हम लोग काली घाट चित्रकला पद्धति के नाम से जानते हैं, इससे संबंधित विषय वस्तु को अपनी कला में लाया और कीमती कैनवास और ऑयल पेंट छोड़कर सस्ती सामग्रियों का इन्होंने प्रयोग किया था अपनी पेंटिंग में। अब बात यहाँ पे आई है काली घाट चित्रकला पद्धति, तो इसके अभ्यास को पटुआ नामक कलाकार किया करते थे। अब इनको कौन-कौन से अवार्ड मिले हैं? तो 1934 में तत्कालीन वायसराय द्वारा इनको स्वर्ण पदक मिला है। आपको बताना है कि 1934 में वायसराय था कौन, ठीक। उसके बाद है हमारा उन्नीस सौ चौवन, आपको याद भी होगा 1935 में आपको पता है कि भारत शासन अधिनियम आया था, ठीक, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। उन्नीस सौ चौवन में इनको भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण अवार्ड दिया गया। उसके बाद 1955 में इनको ललित कला अकादमी फेलोशिप अवार्ड दिया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि वह संगठन जिसके द्वारा अल्ट्रावायलेट कीटाणु शोधन टावर विकसित किया गया है, तो ये किसने विकसित किया है? डीआरडीओ ने, defence research and development organisation ने, ठीक है, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब बात डीआरडीओ की आई है तो आपके माइंड में तुरंत आना चाहिए मोबाइल लैब, जो कि मैंने कुछ टाइम पहले आपको पढ़ाया था कि डीआरडीओ ने मोबाइल लैब विकसित किया, जिसका उद्घाटन हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया था। मोबाइल लैब क्या था कि इसमें इसको कोविड नाइन्टीन के नमूनों की जाँच के लिए इसको विकसित किया गया। हालांकि इसको बनाने में छः महीने का वक्त लगता, लेकिन महामारी को देखते हुए इसे पंद्रह दिन में तैयार किया है किसने? डीआरडीओ ने, ठीक। चलिए, चार मई 2020 को डीआरडीओ ने रासायनिक मुक्त और तेजी से कीटाणु शोधन के लिए अल्ट्रावायलेट कीटाणु शोधन टावर विकसित किया। यूवी ब्लास्टर नामक उपकरण एक अल्ट्रावायलेट आधारित सैनिटाइजर है या उच्च तकनीकी सतहों जैसे कंप्यूटर, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण और अन्य गैजेट्स कीटाणु रहित करने के लिए अत्यधिक सहायक है। अगला हमारा बन्नेरघट्टा जैविक उद्यान से क्वेश्चन है, ठीक, तो इसके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों की पुष्टि करना है। यहाँ पे देखते हैं पहला हमारा कि बन्नेरघट्टा जैविक उद्यान ने एनिमल एडॉप्शन प्रोग्राम के तहत नागरिकों को एक वर्ष के लिए उद्यान के वन्य जीवों को घर ले जाने की अनुमति प्रदान कर दिया है। तो क्या ये कथन सही है? हाँ, बिल्कुल सही है ये। इसने एनिमल एडॉप्शन प्रोग्राम जारी किया और इसके तहत व्यक्ति एक वर्ष के लिए वन्य जीव को अपने घर ले जा सकता है। बन्नेरघट्टा जैविक उद्यान से किंग कोबरा, जंगली बिल्ली, असमिया लंगूर, काला हिरन, सांभर इत्यादि को एक वर्ष के लिए गोद लिया जा सकता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ए और बी दोनों सही है। ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा हमारा राइट आंसर। बन्नेरघट्टा जैविक उद्यान ने यहाँ पे कुछ धनराशि अदा करने के बाद वन्य जीवों को घर ले जाने की अनुमति दिया है और भारतीय कोबरा तथा एशियाई हाथी को घर ले जाने के लिए प्रतिवर्ष 2000 तथा 1.75 लाख रुपए देना होगा। ठीक, यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि किन किन जीवों को यहाँ से गोद लिया जा सकता है। इसके अलावा याद रखिएगा कि वर्तमान में 21 हाथी इंटरनेट के माध्यम से गोद लेने के लिए उपलब्ध है। यहाँ पे ये है कहाँ बन्नेरघट्टा उद्यान? तो ये कर्नाटक के बेंगलुरु में स्थित है, जिसकी स्थापना हुई थी 1972 में और 1974 में इसको राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। उसके बाद सन 2002 में इसको उद्यान के एक हिस्से को जैविक रिजर्व बना दिया, जिसे बन्नेरघट्टा जैविक उद्यान कहा जाता है। याद रखिएगा कि 2006 में देश का पहला तितली पार्क यहीं पर स्थापित किया गया था। यह उद्यान जंगली बिल्लियों, भारतीय तेंदुओं, बाघ, चीतों और हाथियों को सुरक्षित आवास प्रदान करता है।
अगला हमारा G W one nine zero four one two निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो आपके माइंड से क्या समझ में आ रहा है कि यह किससे संबंधित है? या देखिए ब्लैक होल से संबंधित घटना से संबंधित है। अब देख लेते हैं इसके बारे में थोड़ा सा। हाल ही में laser interferometer gravitational wave observatory LIGO जिसे हम लोग कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, स्थित गुरुत्वाकर्षण तरंग वेधशालाओं के द्वारा दो असमान द्रव्यमान वाले ब्लैक होल के विलय का पहली बार पता लगाया गया है। यह पहली ऐसी खोज है जिसमें असमान द्रव्यमान के दो ब्लैक होल शामिल हैं। इसी घटना को G W one nine zero four one two नाम दिया गया है, जिसका पता कब लगाया गया था? वर्ष 2019 में। अब इन दोनों असमान जो द्रव्यमान के ब्लैक होल, इनका कितना द्रव्यमान है? तो आठ सौर द्रव्यमान है पहले का, दूसरे का है तीस सौर द्रव्यमान। ठीक, सौर द्रव्यमान का तात्पर्य है सूर्य के द्रव्यमान से, जो कि दो दस, दो गुणे दस की घाते तीस किलोग्राम होता है। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, अब इन दोनों ब्लैक होल के विलय की खोज लगभग 2.5 बिलियन प्रकाश वर्ष की दूरी पर की गई है। और अगर हम लोग लीगो की बात करें जिसने यहाँ खोज किया है, तो दुनिया की सबसे बड़ी गुरुत्वाकर्षण तरंग वेधशाला है लीगो। संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थापित लीगो के दो व्यापक अलग-अलग इंटरफेरोमीटर हैं, एक हैनफोर्ड वॉशिंगटन में, दूसरा है लिविंगस्टन लुइसियाना में, जो कि गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाने के लिए संयुक्त रूप से संचालित होते हैं। अगर हम लोग ब्लैक होल वर्ड की बात करें तो एक तो पहले आपको बताना है कि किस दूरबीन के द्वारा इसका चित्र लिया गया था, जो अभी बीच में आया था ना, तो यहाँ पे आपको बताना है, ठीक, कमेंट बॉक्स में। अब है हमारा कि ब्लैक होल शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले किसने किया था, तो अमेरिकी भौतिकविद जॉन व्हीलर ने 1960 के दशक में इसका उल्लेख किया था। ब्लैक होल्स अंतरिक्ष में उपस्थित ऐसे छिद्र हैं जहां गुरुत्व बल इतना अधिक हो जाता है कि यहां से प्रकाश का पारगमन नहीं हो पाता। चूंकि इनसे प्रकाश बाहर नहीं निकल सकता, अतः हमें ब्लैक होल दिखाई नहीं देते, वे अदृश्य होते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कि मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना किस राज्य की पहल है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो जिसके तहत शहरी निवासियों को कम से कम 120 दिनों के लिए रोजगार प्रदान किया जाएगा। तो ये किसकी पहल है? ये है हिमाचल प्रदेश की पहल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक। तो कोविड नाइन्टीन महामारी को मद्देनजर रखते हुए अर्थव्यवस्था को पुनः सुदृढ़ करने के उद्देश्य से शहरी जनता को मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना के तहत 120 दिन का रोजगार दिया जाएगा और अगर आवश्यक हो तो इस संबंध में लोगों के कौशल उन्नयन के लिए अनिवार्य प्रशिक्षण भी प्रदान किया जाएगा। इसके पहले राज्य सरकार ने हिमाचल प्रदेश भवन और अन्य सन्निर्माण श्रमिक कल्याण बोर्ड के तहत पंजीकृत लगभग एक लाख श्रमिकों को दो हजार रुपये प्रदान किए, जिस पर अब तक 20 करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं। राज्य के मंत्रिमंडल ने इन श्रमिकों को दो हजार रुपये प्रदान करने का भी निर्णय लिया है।
अगला है हमारा कि फेसबुक के निवेश के बाद किस अमेरिकी कंपनी ने 5,655 करोड़ रुपए में जियो में 1.15% की हिस्सेदारी खरीदी है? तो ये किसने खरीदा है? ये खरीदा है सिल्वर लेक ने। ठीक, सिल्वर लेक ने। आप सिल्वर लेक कंपनी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो सिल्वर लेक अमेरिका की एक निजी इक्विटी फर्म है जो दुनिया भर की टेक कंपनियों में निवेश करती है। इस कंपनी ने Airbnb, Alibaba, art financial, Alphabet की Verily and Waymo units, Dell technology और ट्विटर समेत कई वैश्विक टेक्नोलॉजी कंपनियों में निवेश करके रखा है। सिल्वर लेक के पास करीब 40 बिलियन डॉलर के कंबाइंड एसेट अंडर मैनेजमेंट है। पिछले महीने ही फेसबुक ने किया था तिरालीस हजार पाँच सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का निवेश। ठीक है, याद रखिएगा। और इस निवेश के बाद जियो प्लेटफॉर्म में फेसबुक की हिस्सेदारी कितनी हो गई थी? 9.99 फीसदी की हिस्सेदारी हो गई थी। यह भारत में अब तक का सबसे बड़ा विदेशी निवेश था। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड जियो की और हिस्सेदारी बेचना चाहता है। दरअसल रिलायंस इंडस्ट्रीज के सीएमडी मुकेश अंबानी ने मार्च 2021 तक कंपनी को कर्ज मुक्त कंपनी बनाने का ऐलान किया है और इसी को लेकर वे अपनी हिस्सेदारी को बेच रहे हैं। अभी रिलायंस इंडस्ट्री ने सऊदी अरब की जो कंपनी है आरामको, जो कि एक तेल कंपनी है, इसके साथ भी डील चल रही है, लेकिन अभी डील फाइनल नहीं हो पाई है। अगला हमारा कि गुट निरपेक्ष आंदोलन नॉन अलाइन मूवमेंट देशों के राष्ट्राध्यक्षों की वर्चुअल बैठक पहली बार में पहली बार पीएम मोदी शामिल हुए या किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो ये हुआ था किसकी अध्यक्षता में? नरेंद्र सॉरी इल्हाम अलीवेव। इसमें मोदी जी शामिल हुए थे, लेकिन अध्यक्षता किसकी थी? इल्हाम अलीवेव की। वह अजरबैजान के प्रेसिडेंट हैं और गुट निरपेक्ष आंदोलन के मौजूदा चेयरमैन भी हैं। अजरबैजान पूर्वी यूरोप और एशिया के बीच का एक देश है। ठीक, कोविड नाइन्टीन को मद्देनजर रखते हुए यह बैठक इल्हाम अलीवेव की पहल पर आयोजित की गई थी और पहली बार इसमें मोदी शामिल हुए हैं। आमतौर पर इसमें प्रेसिडेंट जाते थे, लेकिन यह ऐसा पहली बार हुआ है जब इसमें मोदी जी शामिल हुए हैं और खासकर वो इसमें शामिल है, इस वजह से ये इवेंट जो है और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। बात आती है गुर गुट निरपेक्ष आंदोलन है क्या? तो राष्ट्रों की एक अंतरराष्ट्रीय संस्था है गुट निरपेक्ष आंदोलन। इन देशों ने तय किया था कि विश्व के वे किसी भी पावर ब्लॉक के संग या विरोध में नहीं रहेंगे। यह आंदोलन भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के पूर्व राष्ट्रपति गमाल अब्दुल नासर, युगोस्लाविया के राष्ट्रपति जोसिप ब्राज टीटो ने शुरू किया था। इसकी स्थापना कब हुई थी? अप्रैल 1961 में हुई थी। यूनाइटेड नेशन के बाद सबसे बड़ा संगठन है। ठीक, सदस्यता के मामले में अगर हम लोग बात करें तो नैम विश्व स्तर पर दूसरा सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है यूएन के बाद। वर्तमान में अब तक इस संगठन के 120 सदस्य और 17 पर्यवेक्षक है। खासकर इसमें तृतीय मतलब तृतीय विश्व यानी कि विकासशील देश इसके सदस्य है। अगला हमारा आर वी स्मिथ का 30 अप्रैल 2020 को निधन हो गया। वह इनमें से क्या थे? तो वह इनमें से पत्रकार, लेखक और इतिहासकार थे। ठीक, कितनी उम्र थी इनकी? तो तिरासी वर्ष के ये थे और इनको श्वास संबंधी संक्रमण और किडनी फेल होने के कारण इनका निधन हो गया। इनका जन्म कहाँ हुआ था? 1938 में आगरा में हुआ था। ठीक, 1956 से PTI, the Hindu, the Statesman अखबार के लिए इन्होंने काम किया था। आउटलुक पत्रिका में भी हेड्स एंड टेल्स नाम से साप्ताहिक कॉलम लिख चुके हैं। इनकी प्रमुख किताबें कौन कौन सी है? Delhi unknown tales of the city, the Delhi that no one knows, lingering charm of Delhi myth, lore and history, ये सब इनकी महत्वपूर्ण बुक है। उसके बाद हमारा कि प्रसिद्ध कवि के एस निसार अहमद का निधन 3 मई 2020 को हो गया। वह किस भाषा के कवि थे? तो यह कन्नड़ भाषा के कवि थे। ठीक, कन्नड़ के प्रसिद्ध मशहूर कवि के एस निसार का निधन कब हुआ है? चौरासी वर्ष की उम्र में। ठीक है, इनको अपनी नित्योत्सव कविता के कारण कर्नाटक साहित्य में काफी प्रसिद्ध थे ये। ठीक, वे वर्ष 2007 में शिवमोगा में आयोजित कन्नड़ साहित्य सम्मेलन के तिहत्तरवें अध्यक्ष भी थे। के निसार अहमद को 1981 में राज्योत्सव पुरस्कार और 2008 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया, जो कि अगर हम लोग कर्नाटक की बात करें तो राज्योत्सव पुरस्कार वहाँ का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, जिसे कर्नाटक सरकार द्वारा 1 नवंबर को कर्नाटक राज्य के गठन के अवसर पर दिया जाता है। ठीक, अगला हमारा कि कोविड नाइन्टीन के बीच लोगों को मुफ्त और कैशलेस बीमा कवर प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो ये प्रदान किया किसने? महाराष्ट्र ने यह बीमा कवर प्रदान किया है। ठीक, इससे महाराष्ट्र को लोगों को मुफ्त और कैशलेस बीमा प्राप्त होगा। राज्य की लगभग पचासी प्रतिशत आबादी पहले से ही महात्मा ज्योतिबा फुले जन आरोग्य योजना के तहत कवर की गई थी और अब इस कवर को शेष फिफ्टीन परसेंट आबादी तक बढ़ाया जाएगा। राज्य ने सरकारी, अर्ध सरकारी कर्मचारियों और सफेद राशन कार्ड धारकों को योजना में शामिल करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो ये थे हमारे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ आप प्ले स्टोर से हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। Thank you friends, thank you so much.